जल अतिक्रमण एवं नागरिकों के अन्य विभिन्न समस्याओं के संबंध में तत्काल कार्रवाई करे तथा लोगों को राहत दिलाने के लिए आवश्यक कार्रवाई करे, ऐसा आदेश पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राऊत ने प्रशासन को दिया। आइए डालते हैं एक नजर।
नागरिकों के विभिन्न मुद्दों को लेकर प्राप्त शिकायत पर संरक्षण मंत्री डॉक्टर सुनवाई की अध्यक्षता नितिन राउत ने की। छत्रपति शिवाजी महाराज के नवीन प्रशासनिक भवन में आयुक्त भवन में आयोजित विशेष बैठक में नगर आयुक्त एवं प्रशासक Shri Radhakrishnan B, collector R Vimala, Nagpur reforms के अध्यक्ष प्रणव श्री मनोज कुमार सूर्यवंशी, मुख्य कार्यकारी अधिकारी Nagpur smart and sustainable city development corporation limited Shri Chinmay Gotmare, अपर नगर आयुक्त श्री दीपक कुमार मीना, श्री राम जोशी, उपायुक्त श्री निर्भय जैन, श्री रविंद्र भेलवे, अधीक्षक अभियंता मनोज तलवार, सहायक आयुक्त श्री महेश धमेचा, श्री अशोक पाटिल, कार्यपालक अभियंता श्वेता बनर्जी, अविनाश बरहाटे, सोनाली चौहान, खेल अधिकारी पीयूष अंबुलकर सहित रेलवे के अधिकारी, जिला कलेक्टर कार्यालय न सुप्रा उपस्थित थे। संरक्षण मंत्री की बैठक में डॉक्टर सुबोध नंद गवाली और बाल मुकुंद जनबंधु ने वंजारा, पंजरा और कलमना में पानी के कनेक्शन के मुद्दे उठाए, जबकि सुरेश पाटिल, सतीश पाली, मनोज सांगोले और राकेश निकोसे ने उत्तरी nagpur में पेयजल के संबंधित मुद्दे उठाए। पानी की आपूर्ति निर्मल कॉलोनी में पानी की टंकी से, नारा में वंजारा में नासुप्रा से और पंजरा में सुगम नगर में पानी की टंकी से की जाती है। इससे पानी का बहाव और अन्य समस्याएं होती हैं। पंजरा में पानी की आपूर्ति में बाधा होने के कारण टैंकर से पानी की आपूर्ति की जाती है। नागरिकों ने मांग की है कि पंजरा में एक नवनिर्मित टैंक से पानी की आपूर्ति की जानी चाहिए। संरक्षण मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कहा कि नारा और पंजरा क्षेत्रों में दो टैंकों की जरूरत है, जबकि पानी की आपूर्ति बड़े पैमाने पर है। निर्मल कॉलोनी में पाइपलाइन पुरानी होने के कारण लीकेज है, इसलिए इसे बदलना जरूरी है। शुरुआत में नासुप्रा ने पाइपलाइन बिछाई थी। कार्यपालक अभियंता श्वेता बनर्जी ने बताया कि उत्तरी nagpur के कई हिस्सों में नई पाइपलाइन बिछाई जा रही है। जलापूर्ति निगम और ओसीडब्ल्यू के बीच उचित समन्वय होना चाहिए और अभिभावक मंत्री ने प्रशासन को इस संबंध में कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। विनोद सोनकर, सुरेश जग्यासी, नेपाल शाह और विकास गौर ने भीमनगर स्लम और पुरानी जरीपटका रेलवे लाइन पर अतिक्रमण की शिकायत दर्ज कराई थी। आपको बता दें कि इस क्षेत्र में पिछले 60 वर्षों से अतिक्रमण होने के कारण स्थानीय लोगों से अतिक्रमण हटाते हुए पुनर्वास की मांग की गई थी। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।